नमस्कार, Manu delsaria classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे मेवाड़, रणथंभौर और जालौर के बारे में। तो सबसे पहले मेवाड़ रियासत है उसके बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद में हम पढ़ेंगे रणथंभौर की और उसके बाद में जालौर की। तो मेवाड़ रियासत है वो सबसे प्राचीन है और मेवाड़ रियासत का जो क्षेत्र है वो चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, राजसमंद और उदयपुर वाला जो क्षेत्र है वो आता है मेवाड़ रियासत में। मेवाड़ रियासत को हम अन्य नामों से भी जानते हैं, इसे मेवाड़, मेघपाट या प्रागपाट, ये सभी नाम है मेवाड़ रियासत के। इस ये जो मेवाड़ रियासत का जो पहले का टाइम पीरियड था उसमें सीवी जनपद था और सीवी जनपद की राजधानी थी माध्यमिका। माध्यमिका का दूसरा नाम इसे नगरी भी बोलते हैं, जो कहाँ थी? चित्तौड़ के पास में थी। बाद में वहाँ पे क्या बन गई? मेवाड़ रियासत बन गई। चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, राजसमंद और उदयपुर वाला जो क्षेत्र है उसे मेवाड़, मेघपाट या फिर प्रागवाट, ये तीनों नामों से हम जानते हैं। और मेवाड़ रियासत इसका नाम क्या है? फेमस है। पहले यहाँ पे प्राचीन सीवी जनपद था और उसकी जो राजधानी थी वो माध्यमिका थी और इसका दूसरा नाम माध्यमिका का ही दूसरा नाम है नगरी। पहले इसका मेवाड़ जो रियासत है इसमें गुहिल ने गुहिल वंश आया था, जिसमें गुहिल गुहादित्य इनके इन्होंने स्थापना की मानी जाती है कि गुहिल वंश की स्थापना करने वाले थे गुहिल गुहादित्य। पाँच सौ छियासठ ईस्वी में इसने क्या की थी? यहाँ पे गुहिल वंश की स्थापना की थी। वीर विनोद, अब इसके प्रमाण मिलते हैं। वीर विनोद के लेखक कविराज हैं श्यामलदास। श्यामलदास कविराज श्यामलदास ने किसकी रचना की है? वीर विनोद की रचना की है, जिसमें ये बताया है कि गुहिल वंश को वल्लभी से मेवाड़ आया। बताया कि जो गुहिल जिस जो गुहादित्य हैं, गुहिलादित्य ने क्या की थी? पाँच सौ छियासठ ईस्वी में मेवाड़ में गुहिल वंश की स्थापना की थी। तो इसके बारे में ये वीर विनोद में अपनी पुस्तक है उसमें श्यामलदास ने ये बताया है कि गुहिल वंश को वल्लभी से आया, बताया कि वो वल्लभी से क्या आ गए थे? मेवाड़ आ गए थे और यहाँ पे यहाँ पे अपनी क्या कर ली थी? गुहिल वंश की स्थापना कर थी कर दी थी श्यामलदास के अनुसार। दूसरा नाम एक और आता है कि श्रीपुत देवदत्त रामकृष्ण भटनागर ने ये बताया कि ये क्या थे? राजा ब्राह्मण थे ये। डॉक्टर ओझा के अनुसार ये एक विशुद्ध सूर्यवंशी थे गुहिल वंश के। कर्नल जेम्स टोड है, उन्होंने ये बताया कि जो गुहिल वंश के शासक थे वो क्या है? गुहिल वंश क्या है? एक विदेशी है। गुहिल वंश के जो सिक्के हैं वो सांभर संग्रहालय में सुरक्षित रखे हुए हैं आप भी। बाद में आते हैं बप्पा, जैसे कालभोज, ये इनको संस्थापक माना जाता है बप्पा को या फिर रावल को। सात सौ चौंतीस ईस्वी में मौर्य राजा मान मौर्य को हराकर मेवाड़ पर अधिकार अधिकार कर लिया। तो गुहिल वंश के संस्थापक बप्पा को माना जाता है, जिन्हें हम कालभोज के भी नाम से जानते हैं। सात सौ चौंतीस ईस्वी में इन्होंने क्या किया था? मौर्य राजा मान मौर्य को हराकर मेवाड़ पर अपना अधिकार कर लिया था। ओझा के अनुसार उन्होंने क्या बताया कि बप्पा रावल का नाम कालभोज मिलता है और कि ये ओझा ये बताते हैं कि जो बप्पा रावल, जिसे हम बप्पा के नाम से जानते हैं, उनका नाम कालभोज था, उनको उपाधि है वो बप्पा रावल की दी गई थी। तो बप्पा का नाम क्या था? कालभोज था, उनको ओझा के अनुसार उपाधि मिली है बप्पा रावल की। आहापुर की प्रस्तुति है, उसमें कालभोज के पुत्र का नाम क्या मिलता है? खुमाण मिलता है। अब बप्पा की उपाधियाँ, इसे बप्प, बप्पा, बप्पक, बप्पा ये नाम से जानते हैं। बप्पा ने क्या की? बप्पा ने अपनी राजधानी बनाई थी नागदा में, और नागदा में ही इनकी मृत्यु के बाद में इनकी समाधि बनी हुई है नागदा में। तो यहाँ पे इन्होंने क्या बनाई अपनी राजधानी? बप्पा ने नागदा बनाई है। फिर इसकी राजधानी चेंज होगी, देखो वो कौन से राजा है जिन्होंने क्या की थी? मेवाड़ की राजधानी चेंज कर दी थी। बप्पा ने राजधानी बनाई नागदा में। बप्पा ने, बप्पा क्या काम करते थे? बप्पा रावल थे, वो हरित ऋषि थे, उसकी गायों को चराने का काम करते थे बप्पा रा, बप्पल रावल के द्वारा। बप्पा रावल ने एक अच्छा काम किया, उन्होंने एकलिंग जी के मंदिर का निर्माण करवाया था और एकलिंग जी को ही अपना इष्ट देव मानते थे और स्वयं क्या बोलते थे कि मैं इसका क्या हूँ, दीवान मानते हैं एकलिंग जी, एकलिंग जी को। तो किसने अपना इष्ट देव, इष्ट देव एकलिंग जी को माना? तो बप्पा रावल ने, और उन्हें अपने स्वयं क्या मानते थे? उनका दीवान मानते थे। या हरित ऋषि की गायों को चराते थे। उन्होंने अपने नाम का सोने का सिक्का, अपने नाम का नहीं, उन्होंने सोने का सिक्का चलाया था 115 ग्रीन का। नागदा में सहस्त्र बाहु के मंदिर हैं, तो नागदा में किसका है? सहस्त्र बाहु के मंदिर बने हुए हैं, मंदिर है सहस्त्र बाहु नागदा में सहस्त्र बाहु का, जिसे आजकल क्या नाम ले, ले लिया गया है? सास बहू का मंदिर। लेकिन ये सही नाम क्या है इसका? सहस्त्र बाहु मंदिर है, जो कहाँ पे है? नागदा में। नागदा बप्पा ने राजधानी बनाया था नागदा को। बप्पा को सीवी वेद, ये इंपॉर्टेंट है कि बप्पा को सीवी वेद ने क्या बताया है? चार्ल्स माल्टर की उपाधि दी है। तो बप्पा को सीवी वेद ने किसकी उपाधि दी है? चार्ल्स मार्टल की उपाधि दी है। फिर नेक्स्ट आते हैं अल्लट या फिर अलवराव। अल्लट ने यहाँ पे नागदा में जो राजधानी थी उसको कहाँ ले गया? आहड़ ले गया। और सर्वप्रथम नौकरशाही की शुरुआत करने वाला था अल्लट। अल्लट ने क्या कर दी? सर्वप्रथम नौकरशाही की शुरुआत कर दी और एक और काम कर दिया, उसने राजधानी को चेंज कर दिया, आहड़ ले गया। हरिया देवी के साथ इसने, इसने विवाह किया था। फिर आते हैं जैत्र सिंह। जैत्र सिंह 1213 से 1250 ईस्वी तक गद्दी पे बैठा था। 1213 में जैत्र सिंह क्या बना? मेवाड़ का शासक बना। ये इसका बेटा है ना, सभी इसके कुल में ऐसे ही बनते हैं धीरे धीरे, जैसे जो जिसका बेटा है वो उसका बेटा है, उसका बेटा ऐसे आगे से आगे चलते जाते हैं। जो ज्येष्ठ पुत्र होता है वो गद्दी पे बैठता है। तो जैत्र सिंह 1213 ईस्वी में जैत्र सिंह मेवाड़ के शासक बन गया। फिर 1227 में तुर्क आक्रांता इल्तुतमिश का आक्रमण हुआ और उसमें क्या हुआ? भूताला का युद्ध हुआ, जिसमें नागदा के स्थान पर राजधानी उसे क्या कहाँ ले जानी पड़ी? चित्तौड़ ले जानी पड़ी। तो भूताला का युद्ध किसके मध्य हुआ था? जैत्र सिंह के मध्य हुआ था बारह सौ सत्ताईस ईस्वी में इल्तुतमिश और भूताला और जैत्र सिंह के मध्य भूताला का युद्ध।
तो इसने क्या किया, नागदा के स्थान पर राजधानी कहाँ ले गया, चित्तौड़ ले गया। जय सिंह सूरीकृत है हमीद मर्द मर्दन। इसमें उल्त इल्तुतमिश को हमीर कहा गया है। तो इल्तुतमिश को क्या कहा गया है, हमीर कहा गया है। कौन सी पुस्तक है, हमीर मदमर्दन है, रचनाकार है जयसिंह सूरी। तो जयसिंह सूरी ने अपनी पुस्तक बताई है हमीर मदमर्दन। इसमें जो इल्तुतमिश ने, जिसने भोताला का युद्ध लड़ा है जतर सिंह से, उनका नाम उसने क्या बताया है, हमीर का है। फिर जतर सिंह के बाद में आते हैं तेज सिंह। तेज सिंह 1250 से लेकर बारह सौ तिहत्तर ईस्वी तक यहाँ गद्दी पे बैठे। बारह सौ इकसठ ईस्वी में श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी नामक चित्रित प्रथम चित्रित ग्रंथ है। श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी चित्रित ग्रंथ है, जिसमें तेज सिंह के शासनकाल में इसका क्या हुआ है, मेवाड़ मेवाड़ शैली में प्रथम चित्रित ग्रंथ है। ये बारह सौ इकसठ ईस्वी में चित्रित किया गया था। इनकी पत्नी जैतल देवी थी, जिसने क्या किया, चित्तौड़ में पार्श्वनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। तो तेज सिंह की पत्नी है, उसका नाम है जैतल देवी। जैतल देवी ने निर्माण करवा दिया चित्तौड़ में पार्श्वनाथ जी का मंदिर। बारह सौ तिहत्तर ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है और समर सिंह गद्दी पे बैठते हैं। बारह सौ तिहत्तर से लेकर तेरह सौ एक ईस्वी तक समर सिंह रहते हैं। तो कुंभलगढ़ प्रशस्ति में इसे क्या माना गया, समर सिंह को बताया गया शत्रु शत्रुओं की शक्ति का अपहर्ता। इसमें एक चिरवा के शिलालेख आते हैं। चिरवा के शिलालेख में शत्रुओं का संहार करने वाला, दिल्ली में इस टाइम सुल्तान, जब ये बैठे थे उस टाइम दिल्ली में सुल्तान था बलबन अलाउद्दीन खिलजी। ये दो के शासनकाल में ये रहा था समर सिंह। समर सिंह को क्या कहा गया है, सिरवा के शिलालेख में शत्रुओं का संहार करने वाला, शक्ति का, शत्रुओं की शक्ति का अपहर्ता। मुख्य शिल्पी इसके जो समर सिंह के काल में मुख्य शिल्पी थे केसल सिंह और केलहरण। तो ये शिल्पी आपको याद रखने हैं, आजकल शिल्पी, कवि और दरबारी, इनके बारे में ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। तो समर समर सिंह के सम, समर सिंह के शिल्पी कौन थे, केल सिंह और केलण। फिर आते हैं रतन सिंह, तेरह सौ दो से लेकर तेरह सौ तीन ईस्वी में रावल शाखा के अंतिम शाखा शासक हैं रतन सिंह। इसमें ग्रंथ जानकारी, इनके बारे में जो जा, ग्रंथ जानकारी देते हैं वो पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में एक पद्मावत आया था, जिसकी रचना की थी मलिक मोहम्मद जायसी ने। उन्होंने रावल रतन सिंह के बारे में जानकारी दी है, जिसमें पद्मिनी को क्या बताया गया है, सिंहल देश की राजकुमारी बताया गया है और उनके पिता का नाम था गंधर्व सेन। उसमें क्या होता है कि ये जो रानी होती है पद्मिनी, ये इतनी खूबसूरत होती है, उसके पास एक हीरामन तोता होता है, वो उड़ता उड़ता कहाँ आता है, रतन सिंह के पास में आता है और उसकी सुंदरता का बखान करता है। तो रतन सिंह क्या करने लग जाता है, इससे प्रेम करने लग जाता है। तो इसे पाने के लिए वो कहाँ चला जाता है, सिंहल देश चला जाता है और बारह वर्ष तक संघर्ष करता है। फिर उससे शादी होती है पद्मिनी की। फिर क्या करता है, पद्मिनी को शादी करके अपने यहाँ मेवाड़ ले आता है। मेवाड़ लाने के बाद में एक राघव चेतन नाम का पंडित रहता है, यानी तांत्रिक रहता है, उसे तांत्रिक विद्या का भी ज्ञान था। तो उस पर उसकी बुरी नज़र उस पर रहती है पद्मिनी पे। तो ये पता लग जाता है रतन सिंह को। रतन सिंह ने क्या किया, इसको बाहर, राघव चेतन को बाहर निकाल दिया अपने में कि आप मेवाड़ से बाहर चला चले जाओ, उनकी बेइज्जती कर दी राघव चेतन की। तो राघव चेतन ने क्या किया, अपने जो रतन सिंह के दुश्मन थे एक ही अलाउद्दीन खिलजी, उनके पास चला गया और उनके बारे में जानकारी दी पद्मिनी के बारे में। तो अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर आक्रमण करने की सोची और आठ माह तक, टाइम देखो, आठ माह तक उसने घेरा डाल के रखा। फिर बाद में क्या किया, अलाउद्दीन खिलजी और राणा रतन सिंह के मध्य क्या हुई, रतन सिंह के मध्य समझौता होता है, जिसमें रानी की झलक रतन सिंह रानी की झलक उसको दिखाई जाती है। फिर रानी की झलक देखने के बाद में अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, रतन सिंह को अपने खेमे में बुलाता है। पहले तो खुद आता है एक ही इसके खेमे में, फिर इससे समझौता करके फिर चला जाता है। फिर इसको न्योता देता है कि मैं जाने वाला हूँ तो आप मेरे खेमे में आ जाओ। तो रतन सिंह को बाद में वो क्या बना लेता है, धोखे से बंदी बना लेता है। तो पद्मिनी का भाई था एक तो गोरा और उसका चाचा था बादल बादल। ये चाचा भतीजे ने क्या की थी, इसे छुड़ाने में मदद की थी। एक एक खेमे से छुड़ा के वापस ले आए थे राणा पद, रानी पद्मिनी के साथ में ये गोरा और बादल। फिर 26 अगस्त 1303 को वापस आक्रमण करता है अलाउद्दीन खिलजी, किले को प्राप्त कर लिया जाता है। अलाउद्दीन खिलजी क्या हो जाता है, विजय हो जाता है, जिसमें सोलह सौ रानियों ने क्या कर लिया था, जौहर कर लिया था। और बाकी रतन सिंह और ये सभी क्या करते हैं, केसरिया धारण करके अपने प्राणों का न्यौछावर कर देते हैं, वीरगति को केसरिया धारण करके वीरगति को प्राप्त कर देते हैं। और रानियों ने क्या कर दिया, सोलह सौ रानियों ने जौहर कर दिया। तो ये साका हो गया यहाँ पे, राजस्थान का सबसे बड़ा साका है यही है। और मेवाड़ का प्रथम साका भी यही है, जो कब कब हुआ था, तेरह सौ तीन ईस्वी में हुआ था। राणा रतन सिंह और किसके मध्य हुआ था, चित्तौड़ के दुर्ग में हुआ था। राणा रतन सिंह और एक के मध्य युद्ध हुआ था, जिसमें सोलह सौ रानियों ने जौहर किया था और सभी जो पुरुष थे उन्होंने केसर केसरिया धारण करके क्या कर लिया, अपने प्राणों का न्यौछावर दे दी, न्यौछावर दे दिया। इसकी वजह से क्या हुआ, जो रावल शाखा थी वो यहाँ पे समाप्त हो गई। मेवाड़ का पूरा ही यहाँ पे ख़त्म हो गया था, यहाँ पे कोई कुछ भी नहीं बचा था। तो चित्तौड़ का किला अकबर ने यो एके ने जीत लिया और एके का पुत्र था खिजर खां। खिजर खां को उसने क्या कर दिया, अपने पुत्र को ये खिजरा चित्तौड़ का किला दे दिया और उसका नाम क्या लिख दिया, खिजराबाद रख दिया। फिर खिजराबाद ने खिजराबाद ने यानी खिजर खां ने क्या किया, बाद में क्या किया, जालौर का थे राजा कान्हड़ देव का भाई था मूछाला मालदेव। मूछाला मालदेव को क्या दे दिया, चित्तौड़ का प्रशासक नियुक्त कर दिया। और आप कहाँ चला गया, वापस दिल्ली चला गया था खिजर खां। चित्तौड़ का आंखों देखा वर्णन, चित्तौड़गढ़ के इतिहासकार थे। ये जो युद्ध हो रहा था उस टाइम उसके जो अलाउद्दीन खिलजी थे उसके साथ में था अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने चित्तौड़ का जो युद्ध हुआ था उसके आंखों देखा वर्णन किया है तारीख अलाई में, जिसे खजाइन उल फुतूह भी कहा जाता है, जिसके बारे में पूरी जानकारी दी है कि किस प्रकार से युद्ध हुआ है। तो एक के साथ में उस टाइम कौन था, अमीर खुसरो था। मेवाड़ पर अधिकार, फिर बाद में क्या होता है, धीरे धीरे ये अब कान्हड़ देव का भाई मोछाला मालदेव बैठा है, फिर इस पे आक्रमण करके हमीर सिसोदिया था। पहले का क्या चल रहा था, गुहिल वंश चल रहा था, फिर सिसोदिया वंश आएगा मेवाड़ पे। तो मेवाड़ पे अमीर कर लिया था हमीर सिसोदिया ने तेरह सौ छब्बीस से लेके तेरह सौ चौंसठ ईस्वी तक ये मेवाड़ में बैठा रहा। सिसोदिया गांव के जागीरदार थे राणा अमीर सिंह का पुत्र हमीर सिसोदिया ने मेवाड़ पे क्या कर लिया, अधिकार कर लिया था। तो ये हमीर सिसोदिया आया कहाँ से, ये सिसोदिया गांव से था और सिसोदिया गांव का जागीरदार थे इनके पिता अरी अरी सिंह। अरी सिंह का पुत्र था, देखो कितना स्ट्रोंग हमीर सिंह सिसोदिया, जिसने क्या कर लिया, अपना मेवाड़ पे अधिकार कर लिया। फिर अब हम सिसोदिया वंश को पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you for watching my video.